T20 world cup 2024 का खिताब जीतने के बाद टीम इंडिया की जब देश वापसी हुई तो सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने का कार्यक्रम रखा गया। सभी खिलाड़ी जब वहां पहुंचे तो एयरपोर्ट से सीधे होटल गए, जहां उनके स्वागत के लिए खास इंतजाम किए गए थे। इसके बाद खिलाड़ी सीधे प्रधानमंत्री आवास के लिए रवाना हुए। इस दौरान करीब 2 घंटे तक मुलाकात चली। पीएम मोदी ने सभी खिलाड़ियों की जमकर सराहना की और उनके साथ काफी देर तक बातचीत चलती रही। खिलाड़ियों और कोच के अलावा BCCI अध्यक्ष और सचिव भी मौजूद रहे। इन दोनों ने पीएम मोदी को एक खास तोहफा भी दिया है। दरअसल करीब 11 बजे सभी खिलाड़ी और हेड कोच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने उनके आवास के लिए रवाना हो गए थे। भारतीय टीम ने प्रधानमंत्री के साथ लोक कल्याण मार्ग स्थित आवास पर करीब 2 घंटे बिताए। BCCI अध्यक्ष रोजर बिन्नी और सचिव जय शाह ने पीएम मोदी को टीम इंडिया की एक खास जर्सी दी, जिसमें नाम में नमो लिखा था, जो कि पीएम नरेंद्र मोदी के नाम को ही बता रहा है। वहीं इस जर्सी पर नंबर 1 पड़ा हुआ है। इस जर्सी को पाकर पीएम मोदी को भी काफी खुशी हुई। इससे पहले एयरपोर्ट से सभी खिलाड़ी एक एक करके बाहर निकले। खिलाड़ी थके हुए थे, लेकिन उत्साहित खिलाड़ियों ने प्रतीक्षा कर रहे प्रशंसकों का हाथ हिलाकर गर्मजोशी से मुस्कुराते हुए अभिवादन किया। भारतीय टीम का जीत का जश्न अभी खत्म नहीं हुआ है। टीम अब मुंबई के लिए रवाना हो चुकी है, जहां BCCI का हेडक्वार्टर भी है। टीम का एक खुली बस में रोड शो भी आयोजन किया जाना है, जो वानखेड़े स्टेडियम तक जाएगा। वानखेड़े स्टेडियम में टीम का स्वागत समारोह होगा। तो ये थी अभी तक की अपडेट्स, अभी तक की खबरें। ऐसी तमाम अपडेट्स, खबरें, जानकारियां हम आपके लिए लाते रहेंगे। जुड़े रहिए IndiaTV के साथ।